दोस्तों, इन दिनों बीमारियों का खतरा बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ऐसे में बचाव के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम वो चीज़ें खाएँ जिनमें प्रोटीन होता है, फाइबर, एनर्जी से भरपूर होती हैं जो चीज़ें, हमें उनका सेवन करना चाहिए। इन चीज़ों के सेवन करने से हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है, जिससे हम बीमार नहीं पड़ते और बीमारियों का खतरा भी टल जाता है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताएंगे जिसका आप बेझिझक सेवन कर सकते हैं और वो चीज़ आपको मार्केट से आसानी से मिल भी जाएगी। तो चलिए आपको बताते हैं वो चीज़ कौन सी है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो वो चीज़ दोस्तों है आंवला। आंवला बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। कई लोग तो इसे घर में भी लगा कर रखते हैं। जो आंवला होता है वो एनर्जी से भरपूर होता है। इसमें कैलोरी होती है, fibre, protein, fat, carbohydrate, calcium, iron, carotene, thiamine, niacin और ये विटामिन का अच्छा स्रोत है। यदि मैं बात करूं दो आंवले में दोस्तों 20 संतरों के जितना विटामिन सी होता है, जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। वैसे तो आजकल मार्केट में बहुत सारी हरी सब्जियां, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जिनका आपके शरीर पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है यदि आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं। ऐसे में दोस्तों वो चीज़ें हैं जैसे कि बथुआ ले सकते हैं आप, पालक का सेवन कर सकते हैं, मूली खा सकते हैं, गाजर खा सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें मार्केट में अवेलेबल है इस टाइम पर। तो आज हम इस वीडियो में आपको आंवले के सेवन की विधि और इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में आपको बताएंगे। यदि दोस्तों आप एक या दो आंवला हर रोज़ कच्चा भी खाएं, वैसे तो आप आंवला किसी भी रूप में खा सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। दोस्तों वैसे तो सारी जड़ी बूटियों में, हर्ब्स में एक अकेला आंवला ही ऐसी चीज़ है जिसे आप किसी भी रूप में खा लें, जैसे कि आप मुरब्बा के रूप में खा सकते हैं इसे, अचार के रूप में, या फिर कच्चा खा सकते हैं, चटनी बनाकर खा सकते हैं, या फिर जूस बनाकर इसका ले सकते हैं। हर रूप में ये आपको फ़ायदे ही फ़ायदे देगा। तो आप किसी भी रूप में आंवले का सेवन कर सकते हैं। आंवला हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो आपने आंवले का हर रोज़ सेवन करना है। सेवन कैसे कैसे करना है वो भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों या तो आप इसका जूस निकाल कर सेवन कर सकते हैं।
आंवले को आप गाजर के जूस के साथ ले सकते हैं या फिर दोस्तों आपने आंवले को कद्दूकस करके घिस कर यानी कि इसे पानी में मिलाकर हर रोज़ खाली पेट ले लेना है। आपने पानी भी पी लेना है और ये घिसा हुआ आंवला भी खा लेना है। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे आपको, क्योंकि इससे हमारा खून साफ होता है। जब हमारी बॉडी में, हमारे शरीर में खून साफ होगा तो काफ़ी सारी बीमारियों से हम बचे रहेंगे। इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो कि ब्लड को साफ करता है। स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी है आंवला। अगर आप हर रोज़ आंवले का सेवन कर रहे हैं तो आपको स्किन से संबंधी कोई भी परेशानी नहीं होगी। जैसे कि आपके चेहरे पर दाग धब्बे हो जाते हैं, मुहासे हो जाते हैं, तो आप आंवले का हर रोज़ सेवन करें, आपकी स्किन पर बहुत बढ़िया असर दिखाएगा। कुछ ही दिनों के सेवन से आपकी स्किन बहुत ही हेल्दी हो जाएगी। और दोस्तों, जिन लोगों को कब्ज बनी रहती है, पेट से जुड़ी कोई भी समस्या है, पेट में दर्द है, अपच है या गैस की परेशानी है, तो आप आंवले का सेवन हर रोज़ करें। सुबह उठते ही सबसे पहले आपने आंवला घिसना है और इसको पानी के साथ ले लेना है। इससे पेट में जलन शांत होती है, एसिडिटी से आप राहत पा सकते हैं। ख़ासतौर पर अगर आपके पेट में कीड़े हैं तो इसका ज़रूर सेवन करें। और दोस्तों यही नहीं, इससे आपकी आँखों की रोशनी भी बढ़ती है। आँखों के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। यदि आपकी आँखों में पानी आता रहता है, खुजली रहती है या जलन महसूस होती है, तो इन सारी समस्याओं में आप आंवले का सेवन कर सकते हैं। हड्डियाँ भी इससे आप मजबूत बना सकते हैं। आंवले में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, तो आंवले के सेवन से आप अपनी हड्डियों को भी मजबूत कर सकते हैं। और दोस्तों, जो बच्चे होते हैं ना छोटे, उनको भी आप आंवले का सेवन करा सकते हैं। उनको शुरू से ही आदत डालें एक आंवला हर रोज़ खाने की। इससे जोड़ों में दर्द भी कम होता है, हड्डियाँ मजबूत रहेंगी तो हमारा शरीर भी मजबूत रहेगा। शरीर की मांसपेशियों के लिए बेहतर औषधि है। बालों के लिए बहुत ही बढ़िया है। बालों के लिए आप इसका सेवन भी कर सकते हैं, इसका जूस ले सकते हैं, या फिर आप बालों में सूखे आंवले को रीठा शिकाकाई के साथ मिलाकर इसको बालों की जड़ों में भी लगा सकते हैं। आपके बालों में चमक आएगी, बाल बढ़ेंगे, कोई भी बालों से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होगी। डायबिटीज़ और हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी काफ़ी बढ़िया स्रोत है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, इसका सेवन हर रोज़ करें। इसके अलावा हाई ब्लड प्रेशर को अगर कम करना चाहते हैं आप, तब भी आप आंवले का सेवन ज़रूर करें। तो इस तरह से दोस्तों, अगर आप आंवले का हर रोज़ प्रयोग करते हैं तो आपको अनगिनत फ़ायदे मिलते हैं। आंवला क्योंकि खून साफ करता है, डायबिटीज़ को रोकता है, कोई भी जलन हो जाती है अंदर शरीर में उसे रोकता है।
जॉन्डिस में भी बहुत ही बढ़िया है। हाइपर एसिडिटी हो जाती है, उसको भी ये फटाफट से कंट्रोल में कर लेता है। एनीमिया की प्रॉब्लम है आपको, वो भी इससे सही हो जाती है। नाक की कोई प्रॉब्लम है, वात पित्त से जुड़े कोई भी रोग है या बवासीर में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। पेट के लिए बहुत ही बढ़िया है। सांसों की दुर्गंध में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। खांसी, कफ संबंधी सभी बीमारियों में आपको ये राहत देगा। तो दोस्तों, आप भी आंवले का हर रोज़ प्रयोग करें, इसका जूस पिए या फिर इसको पानी में डालकर इस तरह से ले लें। तो इस तरीके से दोस्तों आप आंवले का सेवन हर रोज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आप भी आज से ही आंवले का सेवन शुरू करें और अपने लिए फ़ायदा उठाएं, अपनी हेल्थ को सही रखें। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ऐसी रेमेडीज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक धन्यवाद।